हेलो फ्रेंज, दोस्तों आपके एक्सल दिखा होगा कि चहरे पर मुहासों की समस्या हो जाती है तो कई बार ये हमारे चहरे पर बहुत ज्यादा भद्दे तरीके से निकलना शुरू हो जाती है कई बार ये प्रॉब्लम हमारे पेट की कमी की वज़े से होती है क्योंकि हम अच्छे तरीके से आहार का पोशन नहीं ले पाते हैं और यही चीज हमारे चहरे पर मुहासों के रूप में निकलना शुरू हो जाती है तो आईए जानते हैं आज कुछ ऐसे आहारों के बारे में जिसे अगर आप उपने चहरे पर लगाएंगे तो चहरे पर मुहासे कभी भी दस्तक नहीं देंगे आहार नमबर एक है शहर शहरे के अंदर काफी ज़्यादा प्रकरतिक तत्व होते हैं चहरे पर मुहासे निकल रहे हैं तो आप चहरे पर शहरे पर शहरे लगा सकते हैं शहरे के अंदर कफी ऐसे तत्व होते हैं जिसे अगर आप चहरे पर लगाते हैं तो उसकी वज़से चहरे के मुहासे काफी हद तक दबना शुरू हो जाते हैं और उसके बैक्टेरिया भी ज्यादा हद तक नहीं फैलते हैं तो दोस्ता अगर चेहरे पर बहुत ज्यादा मुहासे निकल रहे हैं तो आप चेहरे पर शहद लगा सकते हैं अहार नमबर डो है पुदीने की पतिया यानि की मिंटलीज पुदीने की पतियों को 4-5 या फिर चेहरे के अनुसार लेकर अच्छे तरीके से पीस लीजे और इसे अपने मुहासों पर लगा लीजे 35-45 मिनट तक इसे चेहरे पर ऐसे ही रहने दीजे और उसके बाद चेहरे को साफ कर लीजे अगर आप इस प्रकेरिया को लगातार 15 दिनों तक करते हैं तो या आपके चेहरे से मुहासों को भी दूर कर देता है और उनके दाग धबों को भी दूर कर देता है इसी के साथ साथ अगर आप इसे रेगिलर करते हैं एक हफ़ते में एक बार तो ये चहरे पर मुहासे निकलने ही नहीं देता है आहार नमबर तीन है संत्रा संत्रे के रस के अंदर बेकिंग सोडा मिलाकर पेस तयार करिये और से अपने चहरे पर लगाईए 20 नट तक इसे सूखने दीजे और इसके बाद वाश कर लीजे अच्छा माना जाता है मुहासो को रोकने के लिए आदे पके हुए केले को मैश करके इसके अंदर अंडे का सफेद भाग और एक चमच आटा मिला लीजे और अच्छे तरीके से फेट कर या फिर मिलाकर इसका एक फेस पैक तयार करिए चहरे पर डगा कर 20 मिर्ट के लिए सूखने दीजे और उसके बाद वाश कर लीजे ये चहरे के मुहासो को ठीक करने में काफी ज्यादा अच्छा आप्शन है सो दोस्तों ये है कुछ ऐसे आहार जो चहरे पर मुहासो को दूर करते हैं और वापस आने से भी रोगते हैं इन्हें जरूर ट्राय करें मेरी ब्यूटी और हैंसे रिलेटेड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए